सबसे पहले हम यह 6358W IC को कवर कर लें अभी क्योंकि MTK में यही दो IC आपको फेमस मिलेंगी CRB और यह 6358W और MRB बहुत सारे फोन में मिलेंगी आपको अभी इन ही पर आपको यही आपको पॉर्स में पढ़ाया गया है मतलब यही आपको पढ़ाया जाएगा MT6358W CRB MRB और 6328B इसको हम रियल मी के फोन में यह लगा होता है न इसको हम इन आउट वोल्टेज ही खोर लेते हैं यहां पर बोर्ड पूरा देखता है क्योंकि इसमें कोई भी वो पत्रा लगा नहीं होता है और इसके बाद हम स्केमेटिक इसका ओपन कर लेते हैं जब भी क्लास नहीं चले हैं तो आप लोग पीछे की वीडियो को रिपीट करते रहे हैं रात में करते हैं कि नहीं सभी लोग करते हैं कि दिन में तो टाइम मिलता नहीं किसी को रात में कम से कम रिपीट कर लिया कर लिए आदा घंटा एक घंटा जो भी है और जब भी पढ़िए कॉपी लेके बैठिए यहां पर यह आइसी दिख रही है वैसे यूटूब पर हमने इस आइसी का एक बार बता रखा है बहुत कुछ देखा होगा आप लोग में साहिद लेकिन बहुत डीप में नहीं बताया इसमें डियो सो अगरा भी यूज करके मैंने दिखाया था इसकी क्रिस्टल की फ्रेक्वेंसी भी चेक किया था 26 मेगा हर्ट्स की फ्रेक्वेंसी इसमें बनती है कितने बनती है 26 में 26 में 26 होता है और क्वारल का में क्या होता 19.2 में तो यहां पर दिखाया आपको यह आइसी यहां पर पावर आइसी लगी हो यह इसकी जूम कर देते हैं थोड़ा सा यहां पर इसकी क्रिस्टल है और यहां पर दिखें कितने कोईल है एक दो तीन चार पाँच छे साथ आट कितने कोईले हैं आट नौ तो एक पावर आईसी होगी और उससे नौ कोईले कनेक्टेड है तो जल्दी से पहले बना लेते हैं उनको एक यह दो यूगे तीन चार पाँच छे साथ साथ आठ आठ नौ ठीक है आठ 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 एक आज से जो एक वाई यह वह आपकी वी पीटी यह नी आठ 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 वह वो जो वोल्ड के आस पास मान सकते हैं जी जी का जी पॉर फैंट सीक्स टू जी पॉन्ट सेवन फूुरे यूजि ठीक है यह दो तो आप लोग जानते हो ना एंटी के में अब यह आपका जो मॉडम सप्लाई है एंटी के में यह आन होता है पहले ही जब आप चाल्जर लगा के चेक करोगे तो एंटी के कोई भी फोन हो उसमें मॉडम सप्लाई को इस टाइम भी बनती रहती है और कंडिशन में भी कि लिए रहा है जल्दी बना दिया ऐसा तो समझ में आ रहा है यह कोईले हैं जी जी अब यह मॉडम सप्लाई आपको आन मिलेगी यह सारी आप इनमें देखना है आपको क्यों कौन सी पावर इनमें होती है यहाँ पर सबूर इसको वे लेवां करके यानी 1 तो सब में रहेगे जे मी प्रिशेसर नहीं अा और फिर ऐसली प्रार् сохран reShop नेटी के लिए प्रोसेशर पावर इंकी ब्रोटेज लेबल होती है आखे 0.80 इनको पॉल कम में अगर हम देखे तो यह हमारी वॉक्स अप्लाइय है माइक बंग लिए है ठीक है बग पावर जो होती है वह हमारी कोर्ष अप्लाइच होती है कौर को को ही सोई को गाते हैं वह यह मारी प्रोसेसर की वोल्टेज होती है यह प्रोसेसर देख रहा है अब इस्तियार भी में और इसमें क्या अब करें रहा है कि मिहीर जी आपका इको माइक सही नहीं है सायद कोई और माइक आउन करें ठीक है वी प्रोसेसर जो हो गया बग पावर हो गया इसके बाद आपको इस फोन में क्या मिलता है एक GPU की सपलाइ मिलती है GPU जिसका नाम है ग्राफिक प्रोसेसर यूनेट कि इसके अंदर जाती है मेंद़ ग्राफिक प्रोसेसर जी एक का झाली या सॉटी है जैसे कि हमने एक कवलक्व में मेमोरी सप्लाइ देखा था याद है जी इसमें आपको एक और स्प्लाई मिलेगी डी रैम क्या मिलेगी डी रैम के लिए रहा है यह होती है 1.2 वोल्ट डी रैम नहीं समझ में आ रहा है यह अलग हो गई ना थोड़ी सी जी पीओ और डी रैम हम जब MTK का CR भी पढ़ रहे थे तो उस टाइम वी प्रोसेसर की केवल एक वोल्ट इस थी वी कोर की एक वोल्ट इस थी वी मॉडम भी एक वोल्ट इस थी वी पीए एक सप्लाई थी थी ना और एक ही एल्डियों थी केवल वी एस वन यहां पर वी एस टू भी जा जाती है इसी में वी एस टू अब आपको पता है वी एस वन वी एस टू क्या है मैं पड़ा रखा हूं आप लोग बताईए दो गोड़ की वन पॉइंट धू आपको अब लॉब गजया ख्यांट वी एस वन हम रहें यह वी एस टू रहे हैं कौन साथ वाग गज्ट आपको अपको अब लोग मुद्धर यह एक हैं इस टू श्कॉर्ट कि यह सब्सक्राइब कर जिए इतनी को कि वोल्टेज़ेस होती है नो कोईल है ना यहां पर कि यहां पर क्यों प्रोसेसर की पावर पर थोड़ा ध्यान दिया गया है इस पर डबल वोल्टेज दी जा रहे है इसका मतलब है कि एक लाइन जो होती है केवल इसकी capability होती है maximum 5 ampere की अगर दो लाइन है हो गई तो इसकी भी maximum capability 5 ampere की होगी और running ampere जो होता है वो 3 ampere या 2 ampere के आसपास होता है तो 2 ampere 3 ampere यहां से जाएगा 3 ampere यहां से टोडल 6 ampere IC के अंदर CPU के अंदर उसके आसपास 5 ampere 6 ampere चली जाएगी केवल प्रोसेसर की voltage के साथ में low voltage high ampere ठीक है इन्हीं के equivalent होता है four की ampere भी इन्हीं के equivalent क्या होता है four की ampere भी होते है four में भी ज्यादा एंदर बाकि आपकी रैम के लिए supplier DRAM CPU के अंदर दी जाएगी और यहां पर GPU जो है CPU के अंदर उपस्तित ग्राफिक सेक्शन के लिए voltage दी जा रही है इस एप्रिटी कहा जाती है four जी आरे पर क्लिए रहा है कि लिए रहा है जी जी ठीक है अब आप स्क्राइटिक पर चले है जी यहां पर आपको स्क्राइटिक में दिखेगा यह दो हजार यू दो हजार जो रहे हैं यह आई सी यहां पर लिखेंगे यू दो हजार सर्च किया तो यह देखिए सामने आगया यह आई सी नजर आ रहा है क्या लिखा हुआ अगये फ्रंट पे यहां पर लिखा हुआ जी लिखा वह दिखक आपको यू दो हजार का यह जी सेक्षन है और यहां पर वी डी डी आउक्स आडियो की जो सेक्षन है यह वह है यहां पर हमारी जो भी voltages बन रही है वो audio के लिए auxiliary section होगी और audio और यहां पर crystal connected है तो हमारी यहां पर crystal की line भी connected है वी in और यहां पर यहां से बन रही है crystal की एक्षों पर भी क्रिस्टल इकनेक्टेड है हम पूंची जो बात में पढ़ेंगे अभी यहां पर देखा हुआ एफ में भी हमारी पूरी पूरी क्लॉक सेक्षन है आपर दिख रहा है एक्षों की सोची जो सी क्यूंची मतलब बहुता है सीप्यू के अंदर यहां से 26 मेगा हर्ट्स जाएगी यह नेटर्क सेक्षन में जाएगी 26 मेगा हर्ट्स एक्षों जो लिखा है डबू टी आर की जगए जो इसमें आइसी लगी है उसमें यह वाइफाई में जाएगी डबू सीया जा रहा है वो सारी चीजे हम बात में दे जाएगी यहां से 1.8 वोल्टेज जो लिखा हुआ है इसके साथ में यहां पर आर्टी सी क्लॉक जो है 32 कीलो हर्ट्स जा लिखा हुआ हुआ है यह निकल के स्लिप क्लॉक इसको बोलते हैं यह निकल के सीप्यू में जाती है यह सारी चीजे हम अभी जस्ट आगी एक बार हम और क्लिक करते हैं तो जैके ह एच पर आगया हमने अभी देखा एक बार क्लिक किया तो जी घी भी हमने देखा वju नहीं पढ़ना है ति THE आ गया आपके डी में आपको क्या लिखा हूआ आडू सेक्साट अर्डियो सेक्शन यह सब audio section, माइक के लिए यह चीज़ें है, यह चार्ज pump जो लिखा है, यह audio section की pump है, यहाँ पर detection की पिने है, इधर में audio output है, यह पूरा section audio का है, यह हम तक पढ़ाएंगे, जब हम audio section पढ़ेंगे, MTK का, इसको माग बढ़ाता है, यह charge IF लिखा हुआ है, यह चीज़ें हम पह हमने पढ़ा रखा है, V system sensor line है, V bat on क्या है, यह bat on सबको पता है, thermal line है, V bus इनकी voltage divider circuit, VCDT line है, यह भी हमने पढ़ा रखा है, charging detection की voltage, V bus USB, इनकी charging LDO, इनको भी पढ़ा रखा है, जो जो चीज़ें होती है, सारी चीज़ें मैंने पढ़ा रखा, charging LDO, VCDT, bat on, Vsense, bad sense, ठीगर इधर में दिख रहा, bad sense, V bat है ना, यहाँ पर, यह bad sense की लाइन है, यहाँ पर एक sensor pad लगा हुआ, यह pad ही maximum time कट जाती है, जिससे phone में error आने लगता है, चलिए हम आगे बढ़ते है, E section को आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर क्या दिख रहा, C section, यह इस IC का control section है, power IC का कौन सा section है, control section, इनको भी अभी हमको नहीं पढ़ना है, हम just यहाँ से एक बार और click करते हैं, यह देखिए, यह हमारा इसका LDO section है, यहीं से वो सारी LDO निकलती है, वीरेज 2 वाली, इसको मैंने पढ़ा रखा है, call com में आप लोग, वीरेज 2 जानते हो ना, आप लोग, जी, तो वीरेज 2 जो होती है, वो तब आन होती है, जो फोन में हमारी LDO बन जा है, यहाँ देखिए, VS1, LDO1, VS2, LDO1, देखा हुआ है न, VS2, LDO2, VS2, LDO2, VS2, LDO4 और उन सब के लिए ground, फिर इदर से reference voltage, और इदर से direct power के लिए voltage, यह हम अभी देखें, LDO, हम एक बार हटाते हैं, आगे, यह 1, 2, 3, 4 क्यों लिखा है, यह इनको categorize कर रखा है, 1 इनके लिए है, 2 इनके लिए है, देखिए, VS1, PMU से जो भी बनेगा, वो LDO1 बनेगा, LDO1 जो है, सबसे उपर है, LDO2 ऐसा, 3, यहाँ पर देखिए, LDO2, LDO1 लिखा है, SLDO1, SLDO2, यहाँ पर LDO, DLDU, ALDO, ऐसा, तो यह इनको categorize कर रखा है, एक पार्ट, दो पार्ट, तीन पार्ट, और यहाँ पर चार पार्ट, मज़र आ रहा है, जी, और इनके बारे में यहाँ पर description में दे रखा है कि कौन सी LDO की voltage level कितनी है, current level कितनी है, कोई दिक्कत नहीं है, सारी चीज़े हम समझ जाएंगे, चार पार्ट में हमको LD दिखा, एक, दो, तीन और यहाँ पर चार, यहाँ पर आपको दिख भी रहा है, 1, 2, 3 और 4 इंपुट तक है, LD और 4 तक इंपुट है, है की नहीं? जी, एक बार हम इसी को और सर्च करते हैं, तो यहाँ पर A section में आगे, A section ही हमारी main bug section, यानि की main जो हमारी bug converter section है, जहां से हमारी voltage बनेगी, low वाली और ampere उसमें high वहती है, ठीक है? अब इनी section में हमारा क्या आता है, V system, V system यानि की V pH पार, कहां से बनती है, चार्जिंग IC से या पिर PMI से, आप लोग ने पढ़ा हो गई है? जी अब आपको ध्यान देना है, यहाँ पर switch mode power supply on नहीं होगी, V system के साथ में यहाँ पर ground भी है, switch mode power supply के लिए, यह pad भी आपकी खराब नहीं होनी चाहिए, इस capacitor पर नीचे side में ground मिलना चाहिए, अगर यह sensor pad खराब हो जाता है, तो C 2001 के ground गायव हो जाएगी किवल प्लस रहेग तब भी अपकी SMPS off हो जाती है, ठीक है? जी, अब यहाँ पर V system input कराया, यही V system एक बार यहाँ पर input कराया, आपको दीख रहा है, प्रोसेसर, यहाँ लिख वी प्रोसेसर 11, बोल दो आप इसको V processor 11 के लिए एक बार यह V ph in कर रहा है, यही वी system कर रहा है, फिर यही वी system को पर नीचे से इंकर रहा V processor 12 के लिए, फिर क्या बना रहा है, V core के लिए यही voltage इंकर रहा है, power IC के अंदर, अगर यह sensor pad कट गई, तो core voltage की sensor pad कट गई, core voltage नहीं बनेगी, तो तुरंत power IC off हो जाएगी, कोई voltage नहीं बनेगी, कोई भी sensor pad जो ground line में यहाँ पर लगी हुई है, disturb न करते हो, क्योंकि इसके बाद ही sensor pad है, तो capacitor पर ground रहती है, इसका मतलब हमारा यह सारी sensor line में ground की sensor pad से आ रही है, वो सारी चीज़े सही है, अगर कोई ground missing दिखती है, तो आप समझ जाओ, वहीं से problem आ रही है, फिर आपको का करना है, एक jumper बस लगाना है, capacitor जैसे आप माइनस का jumper पर लगाओ कि उप्टूरंत आपका काम हो जाएगा, सारी voltages बनने लगेगी, समझा रहा है, यहां पर हमको ध्यान देना पड़ेगा काफी, और यह पूरा blue color से देखा, green color से आप बॉक्स में बन करके रखा ये, all bug caps close to chip लिख रहा है, chip के पास में आई है, और इन पर आपको बहुत ही ध्यान से checking करनी है, bug caps पर, यह register भी आप इसके अंदर ही लेलो, ठीक है, और यह case आप तब करते हो checking, यह checking आप तब करते हो, जब power IC की input तो आपको दिख रही है, यह VPH बन रही है, लेकिन VPH के बाद कोई वीरेज 1 की supply नहीं मिल रही है, आपको, हैनि कोई भी output नह मिल रहा है, ठीक है, जब कोई भी output नहीं मिल रहा है, तो आपको उस time क्या चेक करना होता है, यही सारी चीज़ चेक करना, अब हमने देखा कि प्रोसेसर की voltage, यहाँ पे भी प्रोसेसर की 12 हो गई, यहाँ पे V core हो गया, V modem हो गया, V PA हो गया, Vs1 हो गया, Vs2 हो गया, GPU हो और T RAM हो गया, नजर आ रहा है, जी, तो जितनी supply हो के लिए यहाँ पे apply किया गया है, तो एक हो गया, दो, उतनी output मिलनी है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, दस तो है नहीं, नो, तो नो को आईले हम को यहाँ पे नजर आ रही, तीन, तीन, छे, न वो सारी नाम हम यहाँ पे पहले से लिख रखे हैं, वी प्रोसेसर 11, 12, Core, Modem, APT, VS1, VS2, DRAM, और GPU, ठीक है, अब यहाँ आप देखिये, वी प्रोसेसर 11 निकल रहा है, फाइफ एमियर की मैक्सिमम करेंट, फाइफ एमियर, फाइफ एमियर, फाइफ एमियर, यहाँ पीयर, यहाँ पे खट गई, यहाँ एमियर, नोड़र में, यहाँ एमियर, यह जो लिखी पड़ी हो जहाँ पर आप ना, यह मैक्सिममम है, क्या है? लेकिन उसके नीचे नीचे ही रहता है वो आप चेक नहीं कर पाओगे कभी करना भी मताब फोन डेड हो जाएगा मुल्टीमेटर भी खराब है अगर आप मुल्टीमेटर को एंपिर मोड में लगा के चेक नहीं करते हो तो जैसे नौब रखोगे मुल्टीमेटर तुरंत वहां से धुमा निकल जाए और फोन तुरंत बंद हो जाए अगर जाए विप्रोसेशर एलेवन और 12 की के वाला वोल्टिग चेक तरों यहां पर लिखाए वी डी डी वी प्रोसेशर वी एल ऐसा लिख रहा है यह वी एल जो उनकी अंदर सेक्शन के अंदर है सिद्धियू के अंदर यह बी एल सेक्शन है उनकी दो यह फीड़बेक यानि वन की प्रोशेसर वन की वोल्टेज के दो फिडबाइक लाइन है एक पॉजिट्व फिडबाइक और एक नेगेटिव फीडबाइक ग्राउन लिखा है यह प्लस फिडबाइक और माइनस की फिडबाइक यह समझने आता है आप लोगो मैं कले पड़ा रखा हूं कहा से कर दिए है I would लिए दो फिडबैक है के विर कोर के लिए पिड़ाम के लिए cheaper मत है वी मॉड़़um से दो फिडबैक है वी पि, बैड के लिए कोई लिएarter नहीं कि अविए जूपकी अंवài-ध लाम है। तो आपको यह सारी अ-ब ज्लाब सालएए को इसका मतलब हुआ ⁧ इनपूड की पूरी पोजीसनिंग देखी और आउटुड की पूरी पोजीशनिंग देखी सही आ तो क्यों नहीं हो रहा है थे आईसी खराब है upon mothers कि इतना बड़ा प्रोपोर्शन हमको तभी चेक करना होता है जब पावर आई से दो बार चेंग निकर लिया उक्के बूर्ड से निकाल के डाल लिया फिर भी कोई वोल्टेज नहीं पन रहा है अब यहां पर देखेंगे कि जो प्रोसेसर 11 की वोल्टेज यह अंदर जाती है कि नहीं जाती है आप इसको जान सकते हो कैसे जाती है इसा भी है जो इस असमर्थ है जो इसको नहीं समझ सकता है कि सिप्यू में कहां जाएगी अभी तक तो साइद नहीं होगा क्योंकि मैंने कई बार यह काम किया यह कॉपी किया सर्च किया और सिप्यू में गया वह दिखा आप लगा इसके बाद हम सिप्यू पढ़ेंगे तो यह चीजे भी समझ में आ जाएगे अब हम को जब हम सिप्यू पढ़ाएंगे मोल्कम में बसको छोड़के एपिडिटी को छोड़के के लिए रहां कि आजिक हमने चार्ज कर दाए ट्र कि लगा कि क्या चेक आँख करेंगे कि इसके रधा कि वी सिस्टेम लिए फिस्टेम की फिट्बइक राउन लाइनगे चेक फिलए अगर नहीं बनेदी तब का सिंपल शिंपल इपने देते हैं कि बस वी सिस्टेम के पहुंच रही है यह या नहीं बता है जो अगता है कि नहीं जी है अगर अगर हम इस पर तॉट नहीं तो पस्टूर पॉटी से तो लिए कि अप्रम विए ट्रॉटी तुट पर देखना है कि पावर स्टेश्ट कि नहीं पिर पावर के बाद हम क्या चैके तरेंगे बताएं पीसी, रेड, इसी को फॉलो करता है, परते हैं ना, जे, तो हमने बस पावर देखा, फिर तुरंद हम क्लॉक देखेंगे, तुरंद क्या देखेंगे, क्लॉक, अब यहां से जो क्लॉक निकलती है, वो जाती है क्रिस्टल में, और क्रिस्टल से होके कहा आती है, एक मिनट क्रिस्टल थोण सभी से बनाए यह गलत हो गया, क्रिस्टल से होके कहा आती है, फिर से पावर आइसी में, और जब पावर आइसी के अंदर सीप्यू से इनेबल आता है, बेस्बेंट इनेबल, तो यहां से निकलती है बेस्बेंट क्लॉक, बी, बी, क्लॉक, आउट, जब इनेबल की सीप्यू अपलाई करेगा तब ही निकलेगी, सीप्यू से इनेबल आना चाहिए, इसका मतलब पावर लेवल उपके हो जाना चाहिए, पावर उपके हो जाएगी सीप्यू की, ठीक है, सीप्यू की पावर बन गई तो सीप्यू अब उसको क्लॉक चाहिए, को क्लॉक के लिए यहां इनेबल भेजेगा तो इनेबल के बाद यहां पर क्या निकलेगा क्लॉक आउट निकलेगा 26 मेगा हर्ट्स कॉलकम है तो 19.2 होता है जब को पता है अब यह निकलते टाइम इससे जस्ट पहले कि अंदर स्लिप क्लॉक जाती रहती है आर्टीसी सेक्शन की पहले होती है वह क्या होती है कि स्लिप क्लॉक कि इतना होता है 22 किलो हर्ट्स यह जाएगी आपकी कहां पर दोनों लाइने कहां जाएंगे सीप्यू में क्लियर जी सेर्ट तो हमने यह देखा कि हमारा पावर ओके है क्लॉक भी ओके है अब क्या देखना है रिसेट तो सीप्यू में यहां से निकल की जाती है सिस्टम रिसेट 1.8 वोल्टेज ठीक है क्या जाती है सिस्टम रिसेट 1.8 वोल्टेज तो सीप्यू यह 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 सी चिप को रिसेट करता है और यह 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 सी चिप से कम्मुनिकेट करके इनेबल एक्टिवेट करता है सिप्यू की जीपी आयो सेक्षन आन होती है और वहाँ से धेर सारे इनेबल निकलते है और अलग-अलग कंपोनेंट को और अलग-अलग आईसीओ के अंदर अलग-अलग सेक्षन को आन करती है जैसे ही इनेबल सिगनल निकलने सुरू होते हैं उनके बाद जब इनेबल हो जाती है तो डाटा का कम्मुनिकेशन स्टार्ट हो जाता है आई-टू-सी लाइन वर्क करनी सुरू कर देती है होता है ना इंटर इंटिग्रेटेड सर्किट लाइन जिनमें डाटा होता है और क्लॉक होता है एक तो इनेबल कब जाती है जीपी आयो एक्टिव होने के बाद प्रोग्रामिंग होता है एक एक स्टेप धीरे एक्जिक्लीट होता है डिस्प्ले लेवल पर आते आते वह पूरा ओन हो जाता है कि समझ रहा है टिस्प्ले आउन करने की तयारी होती है तो सबसे पहले क्या करता लिभी सी की बायास बनाता है या प्लस फाइएज सी सबड करता है और जब Up इनेबल सिगनल भेजता है लूब आइसी में जिससे प्लस 5 वोल्ड माइनस 5 वोल्ड बनती है फिर डिस्प्ले के अंदर जाती है 1.8 भी जाती है डिस्प्ले के अंदर फिर वहां से निकलता है जाकर इनेबल करता है यहीं डिस्प्ले लाइड़ करेगा तो लाइट आउन होगी और जब लाइट आउन होगी तो उसी समय डिस्प्ले पे आपको चित्र दिखना सुरू हो जाता है क्योंकि जब इनेबल निकालता है उसमें और CABC के बीच में थोड़ा सा time difference होता है उसी time difference में CPU अपने GPU section को on करके ग्राफिक जो होती है डिस्प्ले पे प्रदर्सित कर देता है ठीक है तो जैसे ग्राफिक आती है तुरंत आपका light view उसी समय active हो जाता है दोनों same time पे हो जाता है समझ में आ रहा है और जब डिस्प्ले पे data आ गई तो PC rate आपका complete हो गया यहां पे PC rate जो लिखा यह complete और data level आपकी activate हो गई कि समझ में आ रहा है जी सब्सक्राइब करता है क्रिस्टल में आपको क्या क्या मिल गया नैंटीं पॉइंट इन तो डिसाट वन्डी सिक्स एम इन होगा रिस्टल में यहां पर आइसी से आउट हो दिया तो यहां तो यहां तो यहां पर आउट कर दे रहा है कि आउट क्रिस्टल में आएगा क्रिस्टल से पावर आइसी में आएगा पावर आइसी के अंदर प्योर फ्रेक्वेंसी आजाएगी तो वहीं उठाव नाकिस अभी सेक्शन को गया साजी मिदा कर देगा क्लॉट शमज़ा है यानि कि I2C line के जर्ये जब I2C line जो हमारी होती है वो बहुत सारी ICU से connected होती है और I2C address होती है बहुत सारी ICU की उनके थुरू CPU जो होती है वो बहुत अलग जो भी हमारी छोटी छोटी डिवाइस की लिए I2C लगी होई है उन सभी ICU को call करती है उन्हें address के थुरू और call करके उनसे communication स्टार्ट कर देती है I2C line के जलिए और SPI line जो active करती है CPU उनके जल्ली क्या होता है system power management interface को check करती है CPU की जो हमारी system की power बनी है उनमें कोई error तो नहीं है तो पहले SPI होता है उसके बाद I2C activate होता है काले SPI में checking होती है proper सारी चीजे सही है तो अन्हारा सब्सक्राइब प्रोसेसर पूरी तरह से आनो तो सारी चीजे हम आगे पढ़ेंगे प्रोसेसर की requirement तो बावर आइसे वह बहुत सारी आए से और यह तो अभी इस पोन को चेकिन करना ऐसे पावर लेवल प्रॉप कर गएंगे कोई रफोर दाब दोगा विश्य हो जाए अँ आवर लेवल पे चेकर पाएंगे लेकिन फोन नहीं पावर लेवल अलवर कर इक आई एस में जलग है तो अगर नहीं भी पता है तो इसका स्केमेटिक भी नहीं है तो आप डिया करोगे एक जोपका अनुमान है लगा सकते हो ना कि इतने वोल्टेज की लेवल की सप्लाइग की अगल बगल बननी चाहिए उन्हें से कम से कम दो वोल्टेज जो होती है या तो एक सिंगल वोल्टेज दिखेगी जी और अगर आपके पहचान वाली इसी में जो आपने पड़ रख़ा है तो इसमें तुरांट चेक कर लेंगे आप जी हो जाएगा